दोस्तों, थंबनेल देखकर आप समझ ही चुके होंगे कि आज की वीडियो किस टॉपिक पर है। अभी 2 दिन पहले मैंने अपने चैनल पर एक ai movie trailer upload किया था, जिसे मैंने consistent characters का इस्तेमाल करते हुए क्रिएट किया था। उस ट्रेलर वीडियो पर कई लोगों ने कमेंट किया था कि मैं इसका कंप्लीट ट्यूटोरियल वीडियो बनाऊं, तो आप लोगों की बात मानते हुए मैंने यह वीडियो बनाया है। इस वीडियो में मैं आपको पूरी तरह से बताने वाला हूं कि कैसे आप ai movie create कर सकते हैं और अपनी ai movie के लिए consistent characters अपने खुद के फेस के साथ कैसे क्रिएट करेंगे और अपने कैरेक्टर्स की Images को कैसे वीडियो में कन्वर्ट करेंगे। तो अगर आप भी अपने फेस का इस्तेमाल करते हुए consistent characters के साथ अपनी खुद की ai movie बनाना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें और किसी भी स्टेप को मिस ना करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अपनी ai movie की script जनरेट करने के लिए हम ChatGPT पर आएंगे और यहां इस Prompt बॉक्स में अपनी script जनरेट करने के लिए यह Prompt एंटर करना है। यह Prompt आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब यहां पर मुझे एक ऐसे आदमी के ऊपर मूवी बनानी है जो amazon jungle में खो गया है और कई challenges फेस करने के बाद वहां से निकलता है। तो मैंने इस Prompt में उसी तरह का टाइटल यहां पर एंटर किया है। अब आपको जिस तरह की भी मूवी या एनिमेटेड cartoon video बनानी है उसी तरह का टाइटल इस Prompt में एंटर करना है। जहां यह येलो पार्ट दिखाई दे रहा है, यानी अबाउट के बाद और एंड के बीच में, वहां आपको अपना टाइटल एंटर करना है। अब इस Prompt में नीचे हमारे कैरेक्टर की सेटिंग्स और डिटेल्स लिखी हुई हैं। अब क्योंकि हमें मूवी बनानी है और हमारी मूवी में एक आदमी का कैरेक्टर है, तो यहाँ Species में मैंने a man realistic cinematic लिखा है। इसी तरह नीचे Video style में भी realistic cinematic लिखा है। अगर आपको एनिमेशन वीडियो बनानी है तो आप यहाँ लिख सकते हैं a man 3D picture style और Video style में भी 3D picture style लिख सकते हैं। बाकी सेटिंग्स को हमें यहाँ नहीं छेड़ना है। अगर आपकी script में एक से ज्यादा कैरेक्टर्स हैं तो आप इस कैरेक्टर की सेटिंग्स को कॉपी करेंगे और नीचे पेस्ट कर देंगे और Species में उस कैरेक्टर को डिफाइन कर देंगे। मान लीजिए हमारा दूसरा कैरेक्टर एक वुमन है तो हम यहाँ मैन की जगह वुमन कर देंगे, बाकी सेटिंग्स वही रहेंगी। अब इस Prompt को कॉपी करेंगे और ChatGPT में आकर इस बॉक्स में पेस्ट करेंगे और सेंड पर क्लिक करेंगे। अब ChatGPT ने हमें movie trailer की script जनरेट करके दे दी है। यहाँ मैंने movie trailer की script जनरेट की है, क्योंकि अगर पूरी मूवी की script जनरेट करेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ChatGPT ने हमें हर सीन के लिए कैरेक्टर की सभी डिटेल्स जनरेट कर दी है, यहाँ तक कि इमेज जनरेट करने के प्रॉम्प्ट्स भी दे दिए हैं। लेकिन अगर हम इन्हीं Prompt से इमेज क्रिएट करेंगे तो consistent characters के साथ Images जनरेट नहीं होंगी।
consistent characters जनरेट करने के लिए हमें ChatGPT को एक और कमांड देनी होगी। इसके लिए हम वापस अपने Google Docs पर आएंगे और एक दूसरा Prompt इस्तेमाल करेंगे। यह Prompt भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हमें यहाँ ChatGPT से मिली कैरेक्टर की सारी इंफॉर्मेशन भरनी है, जैसे कि कैरेक्टर का नाम, उम्र, Species, appearance, expression, clothing वगैरह। यह सारी इंफॉर्मेशन ChatGPT ने पहले ही जनरेट कर दी है। तो हम ChatGPT पर आएंगे और कैरेक्टर की डिटेल्स कॉपी करके Google Docs में पेस्ट कर देंगे। अब सीन के आगे हमें इस इमेज Prompt इंफॉर्मेशन को पेस्ट करना है, तो इसे यहां से कॉपी करके Google Docs में सीन के आगे पेस्ट कर देंगे। अब हम अपने ब्राउजर में नए पेज पर ChatGPT open करेंगे और Google Docs से दूसरे Prompt को कॉपी करके ChatGPT में पेस्ट करेंगे, फिर सेंड पर क्लिक करेंगे। अब ChatGPT ने हमें हमारे movie trailer के पहले सीन के अनुसार इमेज जनरेट करने के लिए Prompt दे दिया है। अब हम इस Prompt से इमेज जनरेट करेंगे। इमेज जनरेट करने के लिए हम Leonardo.ai का इस्तेमाल करेंगे। Leonardo पर आपको अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट बनाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ इमेज क्रिएशन पर क्लिक करेंगे। अब हमें कुछ सेटिंग्स अप्लाई करनी है। इसके लिए लेफ्ट हैंड साइड में ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे और cinematic काइनो को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे जाकर मोड पर क्लिक करेंगे और डेस्कटॉप ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। फिर इस बॉक्स में Prompt एंटर करेंगे। Prompt के लिए हम वापस ChatGPT पर आएंगे और अपने Prompt को कॉपी करके इस बॉक्स में पेस्ट करेंगे। अब जनरेट पर क्लिक करेंगे। प्रोसेसिंग पूरी होने पर आपको 4 Images मिलेंगी। अब 4 Images मिल चुकी हैं। जो इमेज आपको पसंद आए उसे डाउनलोड करने के लिए सिंपल डाउनलोड पर क्लिक करें। अब हमें दूसरे सीन के लिए इमेज जनरेट करनी है। इसके लिए हम वापस Google Docs पर आएंगे। अब इस Prompt में हमें कुछ चेंजेस करने होंगे क्योंकि दूसरे सीन में कैरेक्टर के Expression, Pose या Action और सीन का Environment बदल जाएगा। इसलिए हमें मूवी के सीन के अनुसार सेटिंग्स बदलनी होंगी। जो सेटिंग्स येलो कलर में हाईलाइट हो रही हैं उन्हें हर सीन के लिए बदलना है। इसके लिए हम वापस ChatGPT पर जाएंगे और दूसरे सीन में जाकर कैरेक्टर के Expression को कॉपी करेंगे और Google Docs में Expression के आगे पेस्ट करेंगे। इसी तरह Pose और Environment इंफॉर्मेशन को भी कॉपी करके रिस्पेक्टिव प्लेसेस पर पेस्ट करेंगे। अब दूसरे सीन के इमेज Prompt को कॉपी करके Google Docs में सीन के आगे पेस्ट कर देंगे। अब इस Prompt को कॉपी करेंगे और ChatGPT में पेस्ट करके सेंड पर क्लिक करेंगे। अब ChatGPT ने दूसरे सीन के लिए इमेज जनरेट करने का Prompt भी दे दिया है। इस Prompt को कॉपी करके लियोनार्डो में पेस्ट करेंगे और जनरेट पर क्लिक करेंगे।
अब दूसरे सीन के लिए Images मिल चुकी हैं। आप कैरेक्टर कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। जो इमेज आपको पसंद हो उसे डाउनलोड कर लीजिए। इसी तरह चैट जीपीटी से तीसरे सीन की इंफॉर्मेशन कॉपी करके गूगल डॉक्स में पेस्ट करेंगे। फिर Prompt को कॉपी करके चैट जीपीटी में पेस्ट करेंगे और सेंड पर क्लिक करेंगे। अब तीसरे सीन के लिए भी Prompt मिल गया है। इसे लियोनार्डो में पेस्ट करके जनरेट पर क्लिक करेंगे। तीसरे सीन की Images भी मिल चुकी हैं। अब जो इमेज पसंद आए उसे डाउनलोड कर लीजिए। इसी तरह हमें सभी सीन्स के लिए Images जनरेट कर लेनी है। अब हम अपनी इमेज में फेस स्वैप करेंगे। फेस स्वैप करने के लिए AI Eyes का यह एक फ्री टूल है जिससे आप अनलिमिटेड फेस स्वैप कर सकते हैं। फेस स्वैप करने के अलावा इसमें आपको और भी कई फीचर्स मिलते हैं। इस टूल के ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पर इस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, जिसे आप बाद में देख सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ try free AI face swap पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको इस पर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। अब यहाँ दो ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं। अगर आपकी इमेज में एक ही कैरेक्टर है यानी एक फेस चेंज करना है तो पहले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अगर आपकी इमेज में एक से ज्यादा कैरेक्टर हैं यानी एक से ज्यादा फेस को आपको चेंज करना है तो आप दूसरे ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। क्योंकि हमारी इमेज में एक ही कैरेक्टर है तो पहले वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पहले ऑप्शन में हमें अपने उस फेस को अपलोड करना है जिसे हमें अपने कैरेक्टर के फेस की जगह लगाना है। तो यहाँ अपलोड पर क्लिक करेंगे और अपने उस फोटो को अपलोड करेंगे। अभी हम यहाँ से रणवीर सिंह का फोटो अपलोड कर लेते हैं। अगर आपको अपनी मूवी में खुद का फेस इस्तेमाल करना है तो आप अपना खुद का फोटो सेलेक्ट करें। अब दूसरे ऑप्शन में हमें अपने कैरेक्टर की इमेज को अपलोड करना है तो यहाँ अपलोड पर क्लिक करते हैं और अपनी पहली इमेज को अपलोड कर लेते हैं। अब नीचे फेस स्वैप पर क्लिक करेंगे और कुछ देर की प्रोसेसिंग के बाद हमारी इस इमेज में रणवीर सिंह का फेस अप्लाई हो चुका है। डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड पर क्लिक करके इमेज को डाउनलोड कर लेंगे। अब अपनी दूसरी इमेज को अपलोड करेंगे। जो फेस हमने पहले अपलोड किए थे वे सब हमें यहाँ नीचे दिखाई देंगे। तो रणवीर सिंह के फोटो को हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं और नीचे फेस स्वैप पर क्लिक करते हैं। दूसरी इमेज में भी रणवीर सिंह का फेस अप्लाई हो चुका है। अब वन बाय वन इसी तरह सभी इमेज में हमें फेस स्वैप करके इमेज को डाउनलोड कर लेना है। अब अपनी इन इमेज को हम वीडियो में कन्वर्ट करेंगे। इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे मिनी मैक्स हेलुओ AI का। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर आ जाएंगे। यह एक चाइनीज टूल है। हो सकता है जब आप इसे ओपन करें तो यहाँ लैंग्वेज आपको चाइनीज दिखाई दे। इसके लिए हम राइट क्लिक करेंगे और ट्रांसलेट टू इंग्लिश पर क्लिक करके इसे इंग्लिश में कर लेंगे। हालांकि यह समस्या इस टूल पर शुरू में थी, अब यह इंग्लिश में भी उपलब्ध है, तो आपके सामने लैंग्वेज इंग्लिश ही आएगी। इस वेबसाइट पर आपको अपने गूगल अकाउंट से अकाउंट क्रिएट कर लेना है।
अकाउंट क्रिएट करने के बाद अब हमें अपनी इमेज को वीडियो में कन्वर्ट करना है। इसके लिए इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और अपनी पहली इमेज को अपलोड करेंगे। इमेज अपलोड करने के बाद अब ऊपर इस बॉक्स में हमें Prompt एंटर करना है। Prompt के लिए हम ChatGPT पर आएंगे और जिस Prompt से हमने अपनी इमेज जनरेट की थी उसे कॉपी करेंगे। यह हमारी पहली इमेज है तो पहले Prompt को कॉपी करेंगे और यहां इस बॉक्स में पेस्ट कर देंगे। उसके बाद Create पर क्लिक करेंगे। हमारी इमेज अब वीडियो में कन्वर्ट होने की प्रोसेसिंग में चली जाएगी। जब तक हमारी इमेज वीडियो में कन्वर्ट हो रही है तब तक हम अपनी दूसरी इमेज को अपलोड करके वीडियो में कन्वर्ट करने की प्रोसेसिंग में भेज देते हैं। इमेज अपलोड करते समय ध्यान रखें कि जिस इमेज को आप अपलोड कर रहे हैं उसका Prompt आप यहां पेस्ट करें। अब हमारी पहली इमेज वीडियो में कन्वर्ट हो चुकी है। डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो हमारी वीडियो डाउनलोड हो जाएगी। अब यहां पर हम एक साथ 3 इमेज को वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। एक इमेज हमारी प्रोसेसिंग में चल रही है तो 2 और इमेज अपलोड कर लेते हैं। जो भी इमेज वीडियो में कन्वर्ट होती जाएंगी उन्हें हम डाउनलोड कर लेंगे। इसी तरह हमें अपनी सभी इमेज को वीडियो में कन्वर्ट कर लेना है। Voice Over जनरेट करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे 11 Labs AI। इस पर भी आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। अब यहाँ इस बॉक्स में हमें अपनी movie trailer की script पेस्ट करनी है। Script के लिए हम वापस ChatGPT पर जाएंगे। अभी हमारी यह script इंग्लिश में है। अगर आपको इंग्लिश में ही बनानी है तो आप इसे डायरेक्ट कॉपी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको हिंदी, उर्दू या किसी और लैंग्वेज में अपनी movie trailer वीडियो बनानी है तो पहले हम इसे उस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करेंगे। इसके लिए हम ChatGPT को एक कमांड देंगे, please translate above movie trailer script in Hindi. अगर आपको उर्दू में बनानी है तो आप हिंदी की जगह उर्दू कर देंगे। इसके बाद सेंड पर क्लिक करेंगे। अब ChatGPT ने हमारी script को हिंदी में ट्रांसलेट कर दिया है। अब script में हर सीन में जहां जहां स्क्रीन पर पाठ के नीचे यह script लिखी है उसे हमें कॉपी करना है और 11 Labs में आकर इस बॉक्स में पेस्ट करते जाना है। इसके बाद यहाँ ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने वॉइसेस ओपन हो जाएंगी। आप इन वॉइसेस को प्ले पर क्लिक करके सुन सकते हैं। जो वॉइस आपको पसंद आए उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मुझे ब्रांड की वॉइस पसंद है तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूं। वॉइस सेलेक्ट करने के बाद जनरेट स्पीच पर क्लिक करेंगे तो कुछ ही सेकंड में हमारी script का Voice Over रेडी हो जाएगा। इसे डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड पर क्लिक करेंगे।
इसके लिए हमें चलना है वीडियो एडिटर में। आप किसी भी वीडियो एडिटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर कैपकट वीडियो एडिटर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। वीडियो एडिटर ओपन करने के बाद अपनी सभी वीडियो और Voice Over को यहाँ इंपोर्ट करना है। सबसे पहले Voice Over को टाइमलाइन पर लेकर आएंगे। अब अपनी script के अकॉर्डिंग Voice Over के साथ अपनी सभी वीडियो को टाइमलाइन पर एडजस्ट करेंगे। वीडियो को Voice Over के अकॉर्डिंग एडजस्ट करने के लिए आप वीडियो की स्पीड को घटा या बढ़ा सकते हैं, जिससे आपके वीडियो की लेंथ छोटी या बड़ी हो जाएगी। Voice Over और वीडियो को एडजस्ट करने के बाद आप अपनी ज़रूरत के अनुसार अपनी इन वीडियो के बीच में ट्रांजिशन और इफेक्ट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम यहाँ अपने अनुसार अपनी इस वीडियो में ट्रांजिशन और इफेक्ट्स अप्लाई कर लेते हैं। अब सब कुछ एडजस्ट करने के बाद आता है हमारा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, जो हमारी मूवी को वास्तव में मूवी का फील देगा। इसके लिए हमें अपनी इस वीडियो में बैकग्राउंड इफेक्ट्स और बैकग्राउंड म्यूजिक का इस्तेमाल करना है। बैकग्राउंड म्यूजिक और इफेक्ट्स के लिए हम चलेंगे पिक्साबे वेबसाइट पर। पिक्साबे पर आने के बाद यहाँ ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है और Sound Effects को सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ सर्च बार में आप जिस तरह का भी साउंड इफेक्ट या म्यूजिक टाइप करके सर्च करेंगे, उसी टाइप का बैकग्राउंड म्यूजिक या साउंड आपके सामने आ जाएगा। जैसे कि अभी हम यहाँ टाइप करते हैं cinematic और सर्च करते हैं तो हमारे सामने cinematic Sound Effects और म्यूजिक आ जाएंगे, जिन्हें आप यहाँ प्ले पर क्लिक करके सुन सकते हैं। जो साउंड इफेक्ट या म्यूजिक आपको आपकी वीडियो के अकॉर्डिंग अच्छा लगता है, उसे आप यहाँ डाउनलोड पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेंगे। इसी तरह आप अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार यहाँ से बैकग्राउंड म्यूजिक और साउंड को डाउनलोड कर लेंगे। अब वापस अपने वीडियो एडिटर में आते हैं और बैकग्राउंड म्यूजिक और साउंड को यहाँ इंपोर्ट करते हैं। अब अपने सीन के अकॉर्डिंग बैकग्राउंड म्यूजिक और इफेक्ट्स को यहाँ अप्लाई कर लेते हैं और लास्ट में कोई cinematic क्लिप लेकर उस पर अपनी मूवी का टाइटल लिख सकते हैं। वाटरमार्क को छुपाने के लिए आप यहां अपने Channel का लोगो या फिर अपनी मूवी के टाइटल को लगा सकते हैं। अब सब कुछ एडजस्ट करने के बाद अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेते हैं। अब अपनी वीडियो का फाइनल आउटपुट हम यहां देखते हैं।
एक आदमी जो अमेज़न के दिल में खो गया, जंगल की दया नहीं होती। जंगल उसकी इच्छा शक्ति की परीक्षा लेता है, लेकिन जीवित रहना उसके हर कदम पर निर्भर करता है। वह अपनी सबसे बड़ी चुनौती का सामना करता है। क्या वह घर लौट सकेगा? क्या आप उसका साथ देंगे? अमेज़न के जंगल से घर लौटने में।
तो देखा दोस्तों, कुछ ही स्टेप्स को फॉलो करके हमने consistent characters के साथ अपना movie trailer create किया है। इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके आप भी अपने लिए movie trailer या मूवी क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि consistent characters के साथ movie trailer या मूवी क्रिएट करने का यह तरीका आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अगर Channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अभी तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए ट्यूटोरियल के साथ।